स्वागत है आपका हमारी आज की YouTube वीडियो में। आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज की हमारी ये वीडियो एक हजार आठ सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम पे आधारित है। चलिए शुरू करते हैं आज की ये शानदार वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस करें जिससे कि आप हमारी एक भी वीडियो मिस ना कर सके। वीडियो को लाइक करना ना भूले। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एक एक हजार आठ सौ सत्तावन के विद्रोह को क्या भी जाता है? अंग्रेजों द्वारा भारतीय स्वतंत्रता संग्राम या गदरे हिंद के नाम से जाना जाता है। दो एक हजार आठ सौ सत्तावन के विद्रोह की आरंभिक घटना क्या थी? सिपाहियों की मजबूरी के कारण बंगाल के बराकपुर में उग्र प्रदर्शन शुरू हुआ था। तीन एक हजार आठ सौ सत्तावन के विद्रोह का कारण क्या था? सिपाहियों को उचित वेतन, धार्मिक और सामाजिक अपमान और उनकी ईमानदारी को संकट में डालने वाले नियमों की उम्मीद थी। चार एक हजार आठ सौ सत्तावन के विद्रोह किस जगह से प्रारंभ हुआ? बराकपुर, बंगाल, आजकल वेस्ट बंगाल, भारत से प्रारंभ हुआ। पाँच एक हजार आठ सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख नेता कौन थे? विद्रोह के प्रमुख नेता मंगल पांडे, रानी लक्ष्मीबाई, बहादुर शाह जफर और नाना साहब पेशवा थे। छह विद्रोह के बाद दिल्ली को किसने कब्जा किया? विद्रोह के बाद दिल्ली को बहादुर शाह जफर ने कब्जा किया। सात कैसे जाने जाते हैं कि दिल्ली वाले सिपाहियों ने विद्रोह की शुरुआत की थी? दिल्ली वाले सिपाहियों ने 10 मई अठारह सौ सत्तावन को ब्रिटिश सैनिकों को मार डाला था, जिससे इसकी शुरुआत का पता चलता है। आठ विद्रोह के दौरान इंग्लैंड के वहां कौन था? विद्रोह के समय इंग्लैंड के वहां रानी विक्टोरिया थी। नौ कौन सी संस्था ने विद्रोह के प्रति सहयोग दिया? सिपाहियों के नाम में ब्रिटिश भारतीय सेना के नेताओं ने भी विद्रोह के प्रति सहयोग दिया। दस किस सिपाही ने विद्रोह के दौरान दिल्ली के रेड फोर्ट को कब्जा किया? बहादुर शाह जफर ने विद्रोह के दौरान दिल्ली के रेड फोर्ट को कब्जा किया। ग्यारह कौन राजा निकला जो विद्रोह में अपना समर्थन दिया? राजा नाना साहब पेशवा ने विद्रोह में अपना समर्थन दिया। बारह लक्ष्मीबाई का नाम क्या था? रानी लक्ष्मीबाई का असली नाम मणिकर्णिका था। तेरह विद्रोह के दौरान रानी लक्ष्मीबाई ने किस प्राचीन उपाय को अपनाया? रानी लक्ष्मीबाई ने विद्रोह के दौरान पुरानी गुप्ताचार की एक प्रक्रिया को अपनाया, जिसमें वह अपनी सेना के लोगों को एकजुट करने के लिए ढाल बनाने की योजना छिपाने के लिए बाजार में सामान खरीदती थी।
चौदह विद्रोह के दौरान रानी लक्ष्मीबाई ने किस स्थान पर अपनी वाणी सुनाई थी? रानी लक्ष्मीबाई ने विद्रोह के दौरान काली पहाड़ी पर अपनी वाणी सुनाई थी। पंद्रह विद्रोह के दौरान रानी लक्ष्मीबाई के पति का नाम क्या था? लक्ष्मीबाई के पति का नाम गंगाधर राव या ज्वाला प्रसाद था। सोलह विद्रोह के दौरान रानी लक्ष्मीबाई ने किस युद्ध में भाग लिया? रानी लक्ष्मीबाई ने ज्वाला प्रसाद की मदद की जहां ब्रिटिश सेना के खिलाफ युद्ध किया गया। सत्रह विद्रोह के दौरान रानी लक्ष्मीबाई ने किस युद्ध में अपनी मौत के बाद लड़ने का निर्णय लिया? रानी लक्ष्मीबाई ने ग्वालियर के जौनपुर के युद्ध में अपनी मौत के बाद लड़ने का निर्णय लिया। अठारह विद्रोह के दौरान बहादुर शाह जफर ने कौन सी वाणी दिया? विद्रोह के दौरान बहादुर शाह जफर ने दिल्ली की वाणी दी थी, जिसमें उन्होंने लोगों को जागरूक किया कि इस विद्रोह का मकसद देश की स्वतंत्रता है। उन्नीस विद्रोह के दौरान बहादुर शाह जफर को किस वजह से मारा गया? बहादुर शाह जफर को इस आरोप में मारा गया कि उन्होंने राजधानी दिल्ली को देशद्रोही उपाय के रूप में सौंप दिया था। बीस विद्रोह के दौरान बहादुर शाह जफर को किस शहर में फांसी दी गई? बहादुर शाह जफर को राजधानी दिल्ली में फांसी दी गई। इक्कीस विद्रोह के दौरान किस शहर में अंग्रेजों ने राज बचाया? विद्रोह के दौरान अंग्रेजों ने लखनऊ शहर को अपने नियंत्रण में रखा। बाईस विद्रोह के दौरान किस सिपाही ने अंग्रेज सिपाही को मारा? मंगल पांडे ने विद्रोह के दौरान बराकपुर में एक अंग्रेज सिपाही को मार डाला। तेईस विद्रोह के दौरान किस जगह पर एक नाना साहब का महल हुआ था? विद्रोह के दौरान नाना साहब का महल कानपुर में था। चौबीस विद्रोह के दौरान रानी पद्मिनी ने किस शहर में विद्रोह का समर्थन किया था? रानी पद्मिनी ने जयपुर शहर में विद्रोह का समर्थन किया था। पच्चीस विद्रोह के दौरान किस राज्य में सिपाहियों ने भी विद्रोह की सहायता की थी? मराठा साम्राज्य के उत्तरी भाग में स्थित सिपाहियों ने भी विद्रोह की सहायता की थी। छब्बीस विद्रोह के दौरान दिल्ली के किस इलाके में ब्रिटिश राजनीतिक अधिकारी की हत्या हुई? विद्रोह के दौरान दिल्ली के रेडफोर्ट इलाके में ब्रिटिश राजनीतिक अधिकारी विलियम हर्ट की हत्या हुई। सत्ताईस विद्रोह के दौरान किस इलाके में अंग्रेजों ने उपनिवेशित किया था? विद्रोह के दौरान बारहखंबा इलाके में अंग्रेजों ने उपनिवेशित किया था। अट्ठाईस विद्रोह के दौरान राजधानी दिल्ली में नाना साहब के अध्यक्षता में कौन सी सरकार गठित हुई थी? विद्रोह के दौरान नाना साहब के अध्यक्षता में नवाब अदालत नामक सरकार गठित हुई थी।
उनतीस विद्रोह के दौरान कौन सा युद्ध अंग्रेजों और सिपाहियों के बीच लड़ा गया था? विद्रोह के दौरान जटका युद्ध नामक युद्ध अंग्रेजों और सिपाहियों के बीच लड़ा गया था। तीस विद्रोह के दौरान बहादुर शाह जफर ने किस इलाके को अपनी सरकार का मुख्यालय बनाया था? बहादुर शाह जफर ने विद्रोह के दौरान रेडफोर्ड कोर्ट को अपनी सरकार का मुख्यालय बनाया था। इकतीस विद्रोह के दौरान किस सिपाही ने उपनिवेशित सेना का कमान संभाला था? विद्रोह के दौरान बख्शी खान ने उपनिवेशित सेना का कमान संभाला था। बत्तीस विद्रोह के दौरान किस राज्य में उत्पन्न हुआ था? विद्रोह के दौरान उत्तर प्रदेश राज्य में विद्रोह उत्पन्न हुआ था। तैंतीस विद्रोह के दौरान किस शहर में सिपाही राजा का मुकदमा चलाया गया? विद्रोह के दौरान कानपुर शहर में सिपाही राजा का मुकदमा चलाया गया। चौंतीस विद्रोह के दौरान रानी लक्ष्मीबाई ने किस तारीख को अपनी मृत्यु को प्राप्त किया? रानी लक्ष्मीबाई ने 17 जून अठारह सौ अट्ठावन को अपनी मृत्यु को प्राप्त किया। 35 विद्रोह के दौरान किस योद्धा ने ब्रिटिश सेना के अधिकारियों को मार डाला था? विद्रोह के दौरान बख्शी खान ने ब्रिटिश सेना के अधिकारियों को मार डाला था। 36 विद्रोह के दौरान बहादुर शाह जफर ने अपनी सरकार की राष्ट्रीय ध्वज किस रंग की थी? बहादुर शाह जफर ने अपनी सरकार की राष्ट्रीय ध्वज केसरिया नारंगी रंग की थी। सैंतीस विद्रोह के दौरान रानी लक्ष्मीबाई ने किस युद्ध में भाग लिया? रानी लक्ष्मीबाई ने कानपुर का युद्ध में भाग लिया। अड़तीस विद्रोह के दौरान किस योद्धा ने ब्रिटिश अधिकारियों के विरुद्ध लड़ाई लड़ी थी? विद्रोह के दौरान तांबे अली ने ब्रिटिश अधिकारियों के विरुद्ध लड़ाई लड़ी थी। उनतालीस विद्रोह के दौरान किस स्थान पर नाना साहब की हत्या हुई? विद्रोह के दौरान नाना साहब की हत्या बिथूर गांव में हुई। चालीस विद्रोह के दौरान बहादुर शाह जफर ने किस स्थान पर सर्टिफिकेट सिलाने की कोशिश की थी? विद्रोह के दौरान बहादुर शाह जफर ने म्यूरी सर्कल के समीप सर्टिफिकेट सिलाने की कोशिश की थी। इकतालीस विद्रोह के दौरान किस नेता ने दिल्ली संग्रहालय को विद्रोह के लिए युद्धास्त्र बनाने के लिए अभियान चलाया था? विद्रोह के दौरान बाक्शीयूं घुलाम हुसैन ने दिल्ली संग्रहालय को विद्रोह के लिए युद्धास्त्र बनाने के लिए अभियान चलाया था। बयालीस विद्रोह के दौरान किस योद्धा ने बारहखंबा किले की रक्षा की थी? विद्रोह के दौरान बाक्शी खान ने बारहखंबा किले की रक्षा की थी। तैंतालीस विद्रोह के दौरान किस योद्धा ने कानपुर किले की रक्षा की थी? विद्रोह के दौरान तात्या टोपे ने कानपुर किले की रक्षा की थी। चवालीस विद्रोह के दौरान किस योद्धा ने लक्ष्मीबाई को सहायता प्रदान की थी?
विद्रोह के दौरान तात्या टोपे ने लक्ष्मीबाई को सहायता प्रदान की थी। 45 विद्रोह के दौरान किस योद्धा ने कानपुर में अंग्रेज सेना के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी? विद्रोह के दौरान तात्या टोपे ने कानपुर में अंग्रेज सेना के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। छियालीस विद्रोह के दौरान किस राज्य में सिपाही राजा अपनी सरकार की स्थापना की थी? विद्रोह के दौरान बिजनौर राज्य में सिपाही राजा अपनी सरकार की स्थापना की थी। सैंतालीस विद्रोह के दौरान किस स्थान पर रानी लक्ष्मीबाई की लड़ाई हुई थी? विद्रोह के दौरान ग्वालियर किले पर रानी लक्ष्मीबाई की लड़ाई हुई थी। अड़तालीस विद्रोह के दौरान रानी लक्ष्मीबाई को किस उपाधि से सम्मानित किया गया था? विद्रोह के दौरान रानी लक्ष्मीबाई को ज्वालामुखी बाई का उपाधि से सम्मानित किया गया था। उनचास विद्रोह के दौरान किस स्थान पर तात्या टोपे की हत्या हुई थी? विद्रोह के दौरान शिमला में तात्या टोपे की हत्या हुई थी। पचास विद्रोह के दौरान बाक्शीयूं घुलाम हुसैन ने किस स्थान पर अंग्रेज सेना के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी? विद्रोह के दौरान दिल्ली में बाक्शीयूं घुलाम हुसैन ने अंग्रेज सेना के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। इक्यावन विद्रोह के दौरान राजा नानासाहेब की कौन सी सेना की मदद सिपाहियों को मिली थी? विद्रोह के दौरान राजा नानासाहेब की सेना को मराठा सेना की मदद सिपाहियों को मिली थी। बावन विद्रोह के दौरान रानी लक्ष्मीबाई ने किस स्थान पर विदेशी सेनाओं की छुड़ाई की थी? विद्रोह के दौरान रानी लक्ष्मीबाई ने काम्पल की घाटी पर विदेशी सेनाओं की छुड़ाई की थी। तिरपन विद्रोह के दौरान किस योद्धा ने लक्ष्मीबाई को संघर्ष में सहायता प्रदान की थी? विद्रोह के दौरान तात्या टोपे ने लक्ष्मीबाई को संघर्ष में सहायता प्रदान की थी। चौवन विद्रोह के दौरान किस स्थान पर सिपाही राजा ने उपनिवेशित सेना की कमान संभाली थी? विद्रोह के दौरान सिपाही राजा ने बिजनौर किला पर उपनिवेशित सेना की कमान संभाली थी। पचपन विद्रोह के दौरान किस स्थान पर तांबे अली ने ब्रिटिश सेना के खिलाफ युद्ध किया था? विद्रोह के दौरान तांबे अली ने जगदीशपुर में ब्रिटिश सेना के खिलाफ युद्ध किया था। छप्पन विद्रोह के दौरान किस स्थान पर तात्या टोपे को ब्रिटिश अधिकारियों ने पकड़ा था? विद्रोह के दौरान तात्या टोपे को शिप्रियागांज में ब्रिटिश अधिकारियों ने पकड़ा था। सत्तावन विद्रोह के दौरान किस योद्धा ने बाक्शीयूं गुलाम हुसैन की मदद की थी? विद्रोह के दौरान तात्या टोपे ने बाक्शीयूं गुलाम हुसैन की मदद की थी। अट्ठावन विद्रोह के दौरान किस स्थान पर बहादुर शाह जफर को ब्रिटिश सेना ने पकड़ा था? विद्रोह के दौरान बहादुर शाह जफर को लक्ष्मणा टीला में ब्रिटिश सेना ने पकड़ा था।
उनसठ विद्रोह के दौरान किस स्थान पर नाना साहेब को पकड़ा गया था? विद्रोह के दौरान नाना साहेब को नेपाल में पकड़ा गया था। साठ विद्रोह के दौरान राजा नाना साहेब ने ब्रिटिश सेना के खिलाफ किस स्थान पर आक्रमण किया था? विद्रोह के दौरान राजा नाना साहेब ने कानपुर में ब्रिटिश सेना के खिलाफ आक्रमण किया था। आशा करता हूँ हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना न भूले। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।